नमस्कार दोस्तों हकेन कुरे सॉफ्ट टेक की प्रोग्रामिंग या प्रोच में मैं जी कृष्णा चुहान आपका स्वागत करता हूँ किनी भी दो नमबर्स का मॉडलस C प्रोग्रामिंग के चुरू किस तरह से निकाल सकते हैं कि मॉडलस किस तरह से निकाला जाता है यह होता क्या है आज हम इस टॉपिक पर बात करने वाले हैं आज के टॉपिक पर बात करने से पहले आपको पता होना चाहिए इस ट्रॉक्चर ओफ सी प्रोग्रेम जो कि मैं लास्ट वीडियो में भी डिसकुस कर चुक हूँ और आपको पता होना चाहिए Data Type Data Type का होता है और किस तःसे हम इसका यूज कर सकते हैं और इसके साथ ता आपको operator and its type topic भी किलियर होना चाहिए तो इन तीनों टॉपिक्स की वीडियो लेक्चर भी अवेलेबल हैं और डीटेल्ड नूट्स भी अवेलेबल हैं जिनके लिंक में डिस्क्रिप्शन में दे दी हैं आप बहाँ पर जाकर भी इनको पढ़ सकते हैं जिससे कि आज का टॉपिक और आज की जो लेक्चर है वो तो चलिए शुरू करते हूं तो मॉढ्ड का प्रोग्राम बनाने से सबसे पहले तो अपने को पता होना चाहिए मॉढ्ड होता क्या है अगर हम एक नंबर को दूसरे से डिवाइड कर रहे हैं और जो हमारा शेश व्ल बच रहा है रिमेंडर बच रहा है वो हमारा मॉड कह तो mod का program बनाने के लिए हमने क्या किया सबसे पहले header file से include करी pre-processor directive और उसके बाद हमने main function लिए void main void main इस वह से लिखा है को कि void कुछ return नहीं कर रहा है function को main function अब यहां पर integer a equal to 19 और b equal to 7 ले लिया c ले लिया हमको store करने के लिए जो भी हमारे इसमें output आने वाला है clear screen लगाई और c equal to a mod b हमने यह यहां पर operator का use किया अब मैंने printf में लेख दिया mod is equal to percentile d,c और उसके बाद get ch लगा दिया और कर दिया यह बंद तो यह हमारा program हो गया जिसमें हमने यहां पर mod निकाल होगा है c equal to a mod b अब इसका क्या मतलब है कि जो भी हमारा a है जैसे कि हमने यहां पर है हमारा 19 और बी है 7,19 को 7 से divide करते हैं और उस तब जो भी हमारा remainder बचता है जैसे 7,2,14,15,16,17,18,19,5 तो इसका answer आ जाएगा 5 देखते हैं कि क्या सच में इसका answer 5 आ रहा है तो उससे पहले तो चेक करते हैं कि हमारा program error है या नहीं है देखिए हमारा program error free है और उसके बाद run करते हैं run करने पर देखिए answer आ रहा है mod is 5 थोड़ी सी value change करके देख लेते हैं बड़ी value देते हैं जैसे 190 को हम divide कर रहे हैं 71 से ठीक है run करते हैं देखिए 48 यानि कि कटने के बाद 48 यहां पर इसका remainder बचरा है पूरा पूरा कटने के बाद तो यह था हमारा mod का question और यह हमारा काफी जगा पर use होता है आगे आने मेले programs में मैं आपको mod का use बहुत अच्छे से clear करूंगा जो हम decision making loop और loop control structure के बारे में बात कर रहे होंगे तो यह था हमारा mod calculation एक बार फिर सापको revise करा देता हूं हमने इस program में क्या क्या है जो हमने data type use क्या है वो है integer type का data और एक number को दूसरे number से divide किया है तो जब हमने एक number को दूसरे number से divide किया तो divide करने पर जो भी बचा वो है आपका mod अब इसमें जो हमने operator यूज किया है वो यूज किया modless operator जैसे c equal to a mod b तो a में जो भी value होगी उसको b वाली value से divide करेंगे और जो भी reminder बचेगा वो होगा mod जैसे कि हमने printf के अंदर mod is परसंटाल डी को मास यानि कि c की value परसंटाल डी से replace हो जाएगी तो answer कुछ इस तरह से जाएगा mod is और जो भी हमारा modulus बच रहा हो तो यह था हमारा modulus का program आशा करते हैं आपको यह हमारा video lecture पसंद आया होगा काफी सारी इसमें valuable things हमने share किया आपके साथ और अगर आपको यह video हमारा पसंद आया तो प्लीज इसको thumbs up दीजे like कीजिए and this channel is new so please support us आप इस video को share भी कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ जिससे कि वो भी सी program सीख सकें और अगर आपने यह channel अभी तक subscribe नहीं किया है तो आप इस channel को subscribe कर सकते हैं और दोस्तों अगर आपको कोई doubt है तो आप comment कर सकते हैं So this is me G Krishna Chohan and thanks for watching कर दोस्तों आपको कर सकते हैं